हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो आज हम एकदम नया palazzo Pant का डिज़ाइन बनाएंगे। ये डिज़ाइन आपने पूरे यूट्यूब पे अभी कहीं नहीं देखा होगा। तो ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम आज के इस डिज़ाइन को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने अपनी सेम palazzo Pant वाले फैब्रिक से ये एक पट्टी कट की है। ये पट्टी मैंने ढाई इंच चौड़ी ली है और लंबाई में जितनी palazzo Pant की मोरी है उतनी ही ली है। और अब हमें ना ये वाली पट्टी के ऊपर ना ऐसे फैब्रिक ट्रायंगल स्टिच करने हैं। मैंने पहले से रेडी कर लिए हैं। तो इसे बनाने के लिए ना हमने ढाई इंची चौड़ा और ढाई इंची लंबा ना पीस ऐसे स्क्वायर में कट कर लेना है। उसे फिर ना हमने ऐसे फोल्ड करना है और फिर ऐसे, और फिर से इसे एक बार ऐसे फोल्ड करके ना हमने प्रेस कर लेना है अच्छे से। फिर ये खुलेगा नहीं, ऐसे ही रहेगा। इस ट्रायंगल को ना हमने पट्टी के ऊपर ऐसे रखना है और यहाँ पे आधे इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगानी है। तो ट्रायंगल्स में हमने गैप नहीं लेना, बिल्कुल साथ साथ करके ऐसे रखना है ट्रायंगल्स को। इस तरीके से सारे ट्रायंगल्स को ना हमने रखते जाना और सिलाई लगाते जाना है। मैं बहुत ही आसान टिप्स के साथ आपको ये डिज़ाइन बनाना बताती हूँ ताकि जो बिगनर्स हैं वो भी आसानी से ही घर पे अपने ये डिज़ाइंस बना सकें। तो एक तरफ हमने अपने सारे ट्रायंगल ऐसे स्टिच कर लिए हैं। अब हमें ना दूसरी तरफ भी ट्रायंगल्स को स्टिच करना है। उसके लिए ना हमने यही वाले सेम ट्रायंगल्स को ना इसके तरफ ऐसे रखना है। ट्रायंगल्स के बीच में हमने ट्रायंगल्स को डालते हुए ना ऐसे रखते जाना और सिलाई लगाते जाना है। तो मेरे ऐसे ही नए नए डिज़ाइंस देखने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को Subscribe ज़रूर करें और साथ में बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो दोनों तरफ हमने अपने ट्रायंगल स्टिच कर लिए हैं। अब हमें ना इसके ऊपर ये वाली लेस स्टिच करनी है। तो लेस को ना पैटर्न के ऊपर ऐसे सीधा करके ही रखेंगे, ऐसे ट्रायंगल्स वाली सिलाई के ऊपर रखेंगे और लेस की किनारी को दबाते हुए सिलाई लगाएंगे। तो मेरे ऐसे ही नए नए डिज़ाइन देखने के लिए ना मेरे Facebook पेज को भी फॉलो कर लीजिए। मैं हर रोज़ एक नई वीडियो उस पर डालती हूँ। एक तरफ हमने ये लेस को ऐसे स्टिच कर लिया। अब हमें दूसरी तरफ भी ऐसे ही लेस को स्टिच कर लेना है। तो दोनों तरफ हमने ये लेस को ऐसे स्टिच कर लिया है। अब हमें ना ये वाले ट्रायंगल्स को ना आपस में स्टिच करना है सुई धागे के साथ, ताकि ये अलग-अलग ना हो। तो सारे ट्रायंगल्स के ना कोने-कोने में हमने ये सुई धागे के साथ टांका लगा लेना है। तो ये टांका अगर आपका ऊपर दिखाई भी देगा ना तभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि हमने ना इसके ऊपर एक एक पर्ल पेस्ट कर देना है फैब्रिक ग्लू के साथ।
तो सारे ट्रायंगल्स के ना कोने कोने में हमने ये टांके लगा लिए हैं। अब हमें ना इसे नीचे से फोल्ड कर लेना है। उसके लिए ना मैंने सेम palazzo pant वाले फैब्रिक से ये एक पट्टी कट की है। ये पट्टी ना मैंने दो ढाई इंच चौड़ी ली है और लंबाई में इसी के बराबर ली है। इसकी भी उल्टी साइड पे ऐसे मैंने पेपर पेस्टिंग लगा के ना दोनों तरफ से इसे ऐसे फोल्ड करके फिर इसे ऐसे फोल्ड करके प्रेस कर लिया है अच्छे से। अब हमें ना ये वाली पट्टी को ना ऐसे खोल के रखना है और अपने ये वाले पैटर्न को ना इसके अंदर ऐसे दबाते हुए ध्यान में रखें, आपने सिर्फ लेस की किनारी को ही दबाना है और यहाँ पे एक टॉप स्टिच लगा लेनी है। तो फ्रेंड्स, हमने इस पैटर्न को ना नीचे से ऐसे फोल्ड भी कर लिया है और देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है इसमें। अब हम इस पैटर्न को अपनी पैंट के साथ स्टिच करेंगे। पैंट को खोल के सीधा करके रखेंगे और पैटर्न को इसके ऊपर उल्टा करके रखेंगे और यहाँ पे ना हमने यही वाली सिलाई के ऊपर एक सिलाई लगा लेनी है। तो ये वाली सिलाई भी हमने लगा ली है। अब हम इस पैटर्न को ऐसे नीचे की तरफ कर देंगे और यहाँ पे भी एक टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो ऊपर की तरफ हमने ऐसे टॉप स्टिच भी लगा ली है और देखिए कितना खूबसूरत डिज़ाइन हमारा ये लग रहा है। अब हमने ना ट्रायंगल्स के बिल्कुल सेंटर सेंटर में ना एक एक पर्ल पेस्ट कर देना है फैब्रिक ग्लू के साथ। ये फैब्रिक ग्लू ना हमारी धोने से आसानी से नहीं उतरती है, इसीलिए आप बिना टेंशन से इसके साथ पर्ल पेस्ट कर सकते हो। तो ये Pearls के साथ ना हमारा ये डिज़ाइन और भी खूबसूरत और उठ के आएगा। तो अभी मैं आपको अपने सारे पर्ल यहाँ पे पेस्ट करके दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स, सारे पर्ल ना हमने यहाँ पे ऐसे पेस्ट कर लिए हैं और देखिए कितना खूबसूरत और एकदम नया हमारा ये palazzo pant का डिज़ाइन बन के रेडी हुआ है। अब हम इसे फिटिंग की सिलाई लगा लेते हैं। तो फिटिंग की सिलाई हमने इसे लगा ली है और हमारा ये डिज़ाइन ऐसे रेडी हो गया है। अभी मैं आपको इसको पहन के भी दिखाती हूँ और ये डिज़ाइन ऐसा है, आप इसे अपनी स्लीव पे भी रेडी कर सकते हैं। पहनने के बाद हमारा एक खूबसूरत palazzo pant का डिज़ाइन कुछ ऐसे आ जाएगा। तो आप भी ये वाला डिज़ाइन अपनी palazzo pant पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिए और साथ में बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए नेक्स्ट किसी और डिज़ाइन के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.